आरकेपुरम सेक्टर 9, टाइप 2 क्वाटर, रिनोवेशन के बाद देखिए, बहुती सुन्दर लग रहा है, देखते हैं फूरा वीडियो, रिनोवेशन में क्या-क्या काम होता है, आरकेपुरम टाइप 2 क्वाटर में दो रूम, घर के अंदर आते ही सामने एक बरम्दा, ए एक बात्रूम और एक टॉयलेट है, तो देखते हैं वीडियो को. लिख्रेल प्रवाइए भी एस फिटियो में कि यह देख सकते है यह यह अरकेपूरम सेक्टर 9 का टाइब 2 कवाटर फ्रlles एक कवाटर खाली है और इस खाली वाटर में बे रिनिवेशन का काम हो रहा हैαι सबसे पहले देखिए यह वास्रूम है और वास्रूम में टाइल्स लगाया है पूरा उपर से नीचे तक देख सकते हैं अभी काम चल रहा है इसमें रिनिवेशन का काम और और जो स्वचालय है स्वचालय देखिए यहां पर यहां भी उपर से नीचे तक टाइल्स लगाया हुआ है अभी लाइट नहीं है इसलिए अभेरा लग रहा है वासरूंग में भी देखिए टाइज लगा रहे हैं उपर से निचे तक अलमारी है यहां पर जो पहले थे उन्होंने लगा के गया है हर क्वाटर में यह चीज नहीं होती है यह देखिए जो पहले राते थे उन्होंने बना के गये हैं बहुत अच्छा है क्वाटर यह सामने एक सोकेस और दुसरे क्वाटर में नहीं किसी किसी में है इन्होंने प्र अलग से बनाया हमालों किछन में काम हो रहा है देखिये आप आप अच्छा काम कर रहे हैं आप नहीं है अपने अच्छा चमका दिया है जोकिछन को देखिए उपर से उपर से नीचे तक पीचेन में टाइल शुलाया है बहुत ही अच्छी तरह से बना रहे हैं भाई साम यह देखिए यहां पर सिंक बरतन धोने के लिए सिंक और यहां पर गैस चुला लगेगा गैस टो बैसाँ काम कर रहे हैं अब काम खटम होनी वाला है एक-डो दिन में उसके बाद यहां बिज बगरा लगा दिया है अब वाइरिंग का काम एक दो दिन का काम होगा और यह एक कमरा है पहला कमरा जो टाइक टू का है आर्टिवर्म सेक्टर नों में दो कमरे हैं एक यह वाला कमरा इसमें देखिए इस पाइप बगरा लगा दिया है जो दिवाल के अंदर पाइप लगता ह और यहां दिखिए, यहां दरवाजा, बाहर, बाहर का दिरिश से दिखा जा सकता है, यहां से, और यहां एक, आप बच्चों के स्टेडी रूम बगरा बना सकते हैं, बालकोनी, जो किनारे का घर है, उसका बालकोनी छोटा होता है, लेकिन यह बीच का अगर कोई घर हो, क्वाटर हो, तो उसका बालकोनी यह बरंदा बड़ा होता है, तो यह बड़ा है, देख सकते हैं, बहुत बड़ा है, काफी बड़ा है, आरकेपुरम सेक्टर 9, टाइप 2 का क्वाटर, जो पहले रहते थे, उन्होंने यह अलमारी बना के गए हैं, तो उन्होंने तोड़ा नहीं है, बहुत अच्छी बात है, देख सकते हैं, यहाँ से बाहर की रियू देखा जा सकता है, और अब दिखा रहे हैं, बेड़ रूम, जो दूसरा रूम है, बरंदे के अलावा जो दूसरा रूम है, दूसरे रूम के तरफ हम दिखा रहे हैं, यह देखिए, लाइड नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा साप दिखाए नहीं दे रहा है, देखिए, यहाँ भी काम पूरा कम्प्लीट है, बिजिली का काम, बस वारिंग का काम, दो दिन का काम बाकि है, यहाँ देखिए अलमारी, अलमारी में काफी गहराई है, देख सकते हैं, काफी सामान इसमें आएगा, यहां घर के कपड़े लखा जा सकता है, और यहां भी एक यह दर्वाजा है, लेकिन जो पहले रहते थे, जो पहले रहते थे उन्होंने तोड़ा नहीं है, अगर आप कहेंगे तो इसे तोड़कर दर्वाजा इसमें लगा दिया जाएगा, देख सकते हैं, अब फाइनल हो जाने के बाद, आपको इसका द्रिश्यत दिखाएंगे, घर के बाहर से एंट्री करते हुए आपको एक बार दिखा रहे हैं, देख सकते हैं, घर के बाहर से कुछ इस तरह से लग रहा है, दोस्तों, अब दूसरे दिन का द्रिश्यत देखते हैं, टाइल्स और सिमेंट के बाद, अब वाइरिंग का काम हो रहा है, देख सकते हैं, वाइरिंग वाले आ गए हैं, नए ने तार लगा रहे हैं, तार लगा दिया गया है, और घर के अंदर, यहां पर एक बोर्ड, दे बोटा आ दिया, यह देखिए, पिछले दिन तार लगाया नहीं था, और आज तार लगा दिया है, जो हॉल है, जो कमरा है, पहला कमरा उसमें तार लग गया है, नया वाइर लगा दिया है, देख सकते हैं, और स्वीच बोट भी लगाना बाकि है, दो एक दिन में लग कि इंद लग गया थार वाइर इंग का काम हो गया है इंद है ओ Sure और यह बेडर्रूम में भी थार लग गया है complete वारिंग का काम बस फाइनल होने वाला है स्विच लगना वाकि है और कनेक्शन देना है सफेदी होगी और दर्वाजे और थिड़की में पेंट होगी और कीचन के बाहर भी देखिए तार लगा दिया है कीचन में स्विच यहां एक्सास के लिए होल किया है बस सफेदी होना बाकी है फाइनल हो गया है पुरा काम अब वलपुट्टी का काम हो रही है देखिए और वलपुट्टी के बाद सफेदी होगी अब तो पुर्टी हो गया है इसमें पुर्टी हो गया है अब सफेदी बाकी है फाइनल मोट पर है काम बिल्कुल कम्प्लीट है तैप टु कॉर्टर का देखिए इसमें लाइट बगरा लगा दिया है और देखिए यहां भी लाइट लगा दिया है देख सकते हैं और स्विच बोट भी लगा दिया है अब सफेदी बाकी है और दर्वाजा पेंट खिर्की में भी पेंट होना बाकी है यहां पर अभी लाइट कनेक्शन नहीं दिया है स्विच बोट लगा दिया है बस कनेक्शन देना बाकी है सफेदी बाकी है यहां पर कर रहे हैं दो लड़का है भाई लोग कहां के हो आप लोग दर्भंगा बिहार के हो बहुत बढ़िया काम अफिकल रहे हो सहीए अच्छा अच्छा चला बहुत अच्छी बात है यह भाई लोग दर्भंगा के हैं विहार के अब यहां पर सिर्फ सफेदी बाकी है स्विच देखिए स्विच बोट लगा दिया है और पीचर भी कंपलेट है देख सकते हैं एक्जाज़़श्पन लगा दिया है बस कनेक्शन देना बाकी है, डेजरूम में भी स्विच लगातिया है, देख सकते हैं, जो आपने शुरुवाती वीडियो में देखा है, उस समय के दिरिश्चे में और अब के दिरिश्चे में बहुत अंतर है, इस समय बिल्कुल काम फाइनल मोट पर है, देख सकते हैं, सिर्फ सफेती बा देख सकते हैं, सफेती के बाद दर्वाजा खिर्की वगरा पेंट कर दिया गया है, देखिए दोस्तों घर के बाहर से एंट्री करते समय बहुती सुन्दर लग रहा है, जो शुरुवात में आपने देखा है, उस से बहुती सुन्दर लग रहा है, क्योंकि अब सब्सक्राइब कर लिजिए, और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन और और भी कर दिजिए, ताकि नए नए वीडियो की जानकारी आपके पास पहुंचे, और वीडियो को देखकर एक लाइक जरूर कीजिए, अरके पुरम सेक्टर 9 टाइप 2 क्वाटर रिनिवेशन क के बाद बहुती सुंदर लग रहा है, दोस्तों देख सकते हैं, फाइनल रिनिवेशन का काम कम्पलिट है, देखिए दोस्तों पहले के टुटे-फुटे दिरिश से और रिनिवेशन के बाद के दिरिश से, बहुती सुंदर लग रहा है, दोस्तों एक लाइक तो जरूर की दोस्तों आज अपने वीडियो में देखा टाइब टुक वार्डर देलिवेशन होते में आसा करता हूँ आप तो ये वीडियो बहुती अच्छा लगा होगा दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए थेने माले कुछ